नमस्कार साथियों, आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे home science के बारे में और home science के सेकंड पेपर के बारे में बेसिकली हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। आज के वीडियो के माध्यम से आप लोग जानेंगे कि research methodology and genderdevelopment से कौन-कौन से प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं बीए के सिक्स सेमेस्टर में। अगर आप ba 6th semester में हैं और आप ये सोच रहे हैं कि गृह विज्ञान में हमको सेकंड पेपर में क्या पढ़ना है, तो बता दूं कि आपको research methodology and genderdevelopment यानी कि एक प्रकार से आपको जो रिसर्च से संबंधित जो चीज़ें होती हैं, ठीक है, उसके बारे में यानी अनुसंधान पद्धति के बारे में आपको जानना है और इसके अलावा जो लिंग विकास होता है उसके बारे में आपको समझना है। तो इन दोनों के बारे में विस्तार से आपको बताने का प्रयास करूंगा कि यहाँ से कौन-कौन से प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आसानी से हर एक प्रश्नों को समझाने का प्रयास किया जाएगा। यही प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। Mahasangram revision class है ये 2024 और 25 की परीक्षाओं के लिए, ये बात आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब आइए हम जानने का प्रयास करते हैं कि आखिरकार कौन-कौन से क्वेश्चंस जो हैं वो आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। उसको हम थोड़ा सा तीव्र गति से और बारीकी के साथ चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। पहला क्वेश्चन आप देखेंगे, पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। पहला क्वेश्चन है, डेटा संग्रहण क्या है, उदाहरण दीजिए। डेटा माने होता है जानकारी, संग्रहण मतलब होता है इकट्ठा करना। तो डाटा को इकट्ठा करना, डाटा मतलब तथ्य, फैक्ट, उसी को इकट्ठा करना ही एक प्रकार से डाटा संग्रहण कहा जाता है। तो जब भी आप कोई रिसर्च वगैरह करते हैं या कोई खोजबीन करते हैं, कोई अन्वेषण करते हैं, तो उस दौरान आपको तमाम प्रकार के फैक्ट, तमाम प्रकार की जानकारी आपके पास होनी चाहिए जिस पर आप रिसर्च कर रहे होते हैं, ठीक है। तो वो क्या चीज़ें होती है उसके बारे में बेसिकली मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो परेशान बिल्कुल भी आप ना हो। डेटा संग्रहण या डेटा संग्रह कुछ भी आप बोलो, एक पूर्व निर्धारित व्यवस्थित तरीके से प्रासंगिक चर पर जानकारी एकत्र करने और विश्लेषण करने की एक प्रक्रिया होती है, ताकि कोई विशिष्ट शोध प्रश्नों का उत्तर दे सकें, परिकल्पनाओं का परीक्षण कर सकें और परिणामों का आकलन कर सकें। डेटा के माध्यम से ही ये सारी चीज़ें संभव हो पाती हैं। <coughs> मतलब मैं आपको और सरल भाषा में अगर समझाऊं तो डाटा कलेक्शन जो होता है, डाटा संग्रहण उसी को कहते हैं। मतलब तो आप जानकारी जब आपके पास होगी, जब डा-, जानकारी तमाम होगी, इकट्ठा करें जानकारी, तो उसी जानकारी के द्वारा आपने जो सिद्धांत बनाया, जो खोज किया है, वो खोज सही है कि गलत है, इस बात का निर्धारण आप कर पाएंगे। डाटा संग्रहण अगर आप करेंगे तो एक प्रकार से उस डाटा को सही तरीके से आप विश्लेषित कर पाएंगे और अपने जो एक प्रकार से सिद्धांत है उसको अच्छे तरीके से आप बयां कर पाएंगे, ठीक है।
और हर एक चीज़ में वो एक प्रकार से डाटा अगर आपके पास से कलेक्शन है डाटा का, यानी कि आपके पास तथ्य है, आपके पास फैक्ट है, जानकारी है, तो ही आप अच्छे तरीके से चीज़ें कर पाएंगे। डेटा संग्रह या तो गुणात्मक होता है, गुणात्मक मतलब होता है तो क्वालिटी उसमें ज़्यादा होती है, या फिर मात्रात्मक होता है। क्वालिटी मतलब होता है जिसमें जिसके गुण में ज़्यादा बढ़ोतरी हो, मात्रात्मक मतलब ये क्वांटिटी, क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों तरीके का डाटा हो सकता है। उदाहरण के रूप में अगर एक समझें इसको, तो एक कंपनी जो होती है अपने उत्पादों और अपने सेवाओं को बेहतर बनाने के लिए ऑनलाइन सर्वेक्षण और सोशल मीडिया मॉनिटरिंग के माध्यम से क्या करती है, ग्राहकों की प्रतिक्रिया एकत्र करती है कि हमारी एक प्रकार से जो चीज़ें मैं दे रहा हूँ जनता को या लोगों को, वो लोगों को पसंद आ रही कि नहीं पसंद आ रही है, अगर आ रही तो कितना आ रही है। जो फाइव रेटिंग या सिक्स रेटिंग, मतलब फाइव रेटिंग या फोर रेटिंग, वन रेटिंग जो होता नहीं, जैसे कि हम लोग जैसे कहते हैं कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, तो जब आप वीडियो पर लाइक ज़्यादा करते हैं तो मुझे लगता है कि हाँ आपने एक प्रकार से वीडियो को समझा या वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, आपको अच्छा लग रहा है वीडियो, तो एक प्रकार से हमको मोटिवेशन मिलता है। तो यही काम सेम इसमें होता है। यानी जब आप कोई ऑनलाइन सर्वेक्षण हम करते हैं, कोई सर्वे करते हैं कि भाई जैसे अभी चुनाव था, चुनाव से पहले तमाम सर्वे वगैरह हो रहे थे, सोशल मीडिया मॉनिटरिंग वगैरह करी जाती कि भाई हाँ कौन सा प्रोडक्ट अच्छा है, क्या चीज़ें, तो यही सब चीज़ें एक प्रकार से जो है डेटा संग्रह के लिए उपयोगी होती है। तो एक कंपनी अपने उत्पादों के लिए इन चीज़ों को कर, करा करती है, ठीक है। अब आइए जानने का प्रयास करते हैं। तो ये होता है डाटा संग्रह, यानी कि तथ्य या जानकारी को इकट्ठा करना, शोध के लिए बहुत ज़रूरी। दूसरा प्रश्न है आपका, प्रश्नावली क्या है? प्रश्नावली को अंग्रेजी में क्वेश्चन नायर कहते हैं। ये भी एक प्रकार से डाटा संग्रह करने की एक विधि होती है। क्वेश्चन नायर विधि यानी प्रश्नावली विधि हो गई, ठीक है। इसके अलावा और तमाम प्रकार की विधियां हैं जिन विधियों के माध्यम से हम लोग डाटा का कलेक्शन करते हैं, डाटा को संग्रहित करते हैं, डाटा को इकट्ठा करते हैं, जानकारी एक प्रकार से लेते हैं प्रश्नावली विधि के द्वारा, ठीक है। और ऐसी अनुसूची विधि, साक्षात्कार विधि, ऐसी कई विधियाँ हैं जिन विधियों का प्रयोग करके हम लोग जानकारी को इकट्ठा करते हैं और उस जानकारी के आधार पर कोई सिद्धांत, कोई नियम, कोई कायदे हम बनाते हैं, ठीक है। तो सामान्य रूप से प्रश्नावली का अर्थ प्रश्नों के उत्तर प्राप्त करने की एक प्रणाली से होता है, एक ऐसी प्रणाली से होता है जिसमें एक पत्रक या एक प्रारूप या एक प्रपत्र का उपयोग किया जाता है, जिसे उत्तरदाता जो होता है, उत्तरदाता मतलब जो उत्तर देने वाला होता है, वो स्वयं भरता है। ये होती है प्रश्नावली। प्रश्नावली क्या होती है? एक प्रश्नों के उत्तर को, यानी एक प्रश्नों का चिट्ठा होता है, उस प्रश्नों के चिट्ठे पर एक प्रकार से जो जिससे उत्तर हमको प्राप्त कर, मान लेते हैं कि मैं जाऊं एक प्रकार से, अभी मान लेते हैं किसी प्रोफेसर से हमको कोई प्रश्नों के जवाब चाहिए, तो हम तमाम चार पांच प्रश्न लिख करके ले जाएंगे और प्रोफेसर के सामने रखेंगे, सर इसका क्या होगा, तो वो अपने हाथ से उत्तर बता देंगे, ये चीज़ें हो जाएंगी। तो इस तरीके से वो होता है प्रश्नावली। तो प्रश्नावली के माध्यम से हम किसी तथ्य, किसी जानकारी या किसी एक प्रकार से खोजबीन में मदद कर सकते हैं, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखेंगे।
तीसरा क्वेश्चन आप देखें तो प्रश्नावली ये होती है, प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछा जाएगा। आंकड़े को परिभाषित कीजिए, आंकड़ा क्या होता है? आंकड़ा मतलब क्या होता है? तथ्य, जानकारी, आंकड़ा उसी को होता है, डाटा। किसी वस्तु अथवा किसी प्राणी के विषय में, कोई भी वस्तु हो, कोई भी प्राणी हो, उसके विषय में गुणात्मक मतलब उसकी क्वालिटी, उस वस्तु की क्वालिटी, उस प्राणी की क्वालिटी, या उसकी मात्रात्मक मतलब उसकी एक प्रकार से क्वांटिटी, दोनों तथ्यों को सांख्यिकी भाषा में आंकड़ा कहते हैं। यानी कि कोई वस्तु है वो कितना अच्छा है, कितनी क्वालिटीदार है, कितना बड़ा है, कितनी मात्रा, इसे मान लेते हैं हमारे विचार कैसे हैं और हमारी विचार कैसे हैं और हमें मेरी पर्सनालिटी कैसी है, यानी हमारे लंबे हाथ कितने लंबे, हमारे शरीर कितनी लंबाई है, मैं कितना गोरा हूँ, मैं कितना एक प्रकार से सुंदर दिखता हूँ, ये सब भी एक प्रकार से अगर आपको इकट्ठा करना तो ये डाटा संग्रह में आ जाएगा, ठीक है। <coughs> आंकड़ा वही होता है जब किसी वस्तु या किसी प्राणी के विषय में आप उसकी गुणात्मक और उसकी मात्रात्मक तथ्य या जानकारी को इकट्ठा करते हैं, वही एक प्रकार से होती है, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। सांख्यिकी में क्या होता है? सांख्यिकी एक प्रकार से इसकी अगर बात की सांख्यिकी में आंकड़ों से तात्पर्य किसी वस्तु अथवा किसी प्राणी की किसी विशेषता के गणितीय मान से होता है कि कोई वस्तु या किसी प्राणी की जो गणितीय विशेषता मतलब कि जो विशेषता है उसका गणितीय मान क्या है, ठीक है। ये चीज़ें चाहे वो क्वालिटी में हो चाहे वो क्वांटिटी में हो, क्लियर। सामान्य रूप से किसी वस्तु या किसी प्राणी के विषय में प्राप्त सूचनाओं अथवा तथ्यों को आंकड़ा कहा जाता है। तो किसी वस्तु या किसी प्राणी के विषय में जो सूचनाएँ हमको मिलती हैं तमाम प्रकार के मेथड्स के द्वारा, वही तथ्य या वही सूचनाएँ एक प्रकार से आंकड़ा कहलाती हैं, डाटा कहलाती हैं, ठीक है। प्रश्न नंबर चार, साक्षात्कार क्या है? साक्षात्कार को अंग्रेजी में इंटरव्यू कहते हैं। इंटरव्यू भी एक प्रकार से डाटा संग्रह की एक विधि होती है। किसी से कोई जानकारी लेनी तो आप आमने सामने बैठ करके इंटरव्यू करके पूछ सकते हैं उससे कि ये इसका उत्तर क्या होगा। तो जानकारी लेना, उसकी क्वालिटी और क्वांटिटी सबको भांप लेना, उसके प्रश्न देने के एक प्रकार से रवैये से उसके आंतरिक मनोभावों को, उसके हर एक चीज़ की बॉडी लैंग्वेज या उसकी एक प्रकार से जो वाकपटुता है, वाकपटुता के अलावा उसके बारे में, उसकी अंदरूनी बातों के बारे में, उसके मनोभावों के बारे में आप एक साक्षात्कार विधि के द्वारा उसके बारे में जान पाते हैं। तो साक्षात्कार का मतलब आशय अनुसंधानकर्ता के द्वारा, अनुसंधानकर्ता मतलब जो खोज कर रहा है जो व्यक्ति, ठीक है, जैसे आप पीएचडी करेंगे आगे चल करके तो आपको खोज करना पड़ेगा। तो अनुसंधानकर्ता के द्वारा उन व्यक्तियों से मिलता है, किन व्यक्तियों से? जो अनुसंधान की समस्या से रिलेटेड होते हैं, उनसे एक प्रकार से पूछताछ करी जाती है कि कैसे क्या चीज़ें हुई, पूरी जानकारी ली जाती है, वही इंटरव्यू होता है। मानवेंद्र नाथ बसु एक बड़े ज़बरदस्त विद्वान रहे हैं। इन्होंने कहा कि परिभाषा को देते हुए साक्षात्कार की, कहा कि एक साक्षात्कार या एक इंटरव्यू को कुछ विषयों को लेकर के, कुछ मुद्दों को लेकर के व्यक्तियों के आमने सामने का मिलन जो है इसको कह सकते हैं आप। यानी आमने सामने बैठ करके इसमें बात होती है और कुछ कुछ मुद्दों को ध्यान में रख करके उस पर चर्चा की जाती है, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखेंगे।
पीबी यंग कहते हैं कि साक्षात्कार यानी इंटरव्यू को ऐसी क्रमबद्ध पद्धति के रूप में परिभाषित करते हैं, ये माना जा सकता है जिसके द्वारा एक ऐसी क्रमबद्ध पद्धति जिसके द्वारा क्या होता है, एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के आंतरिक जीवन में थोड़ा बहुत कल्पनात्मक रूप से प्रवेश करता है, जो कि उसके लिए सामान्यतया तुलनात्मक रूप से अपरिचित होता है। तो एक प्रकार से कुल मिलाकर के अगर देखें तो एक व्यक्ति के आंतरिक और बाह्य चीज़ों का मूल्यांकन करना भी साक्षात्कार विधि में आ जाता है। साक्षात्कार विधि मतलब डाटा या कलेक्शन या किसी घटना के बारे में जानकारी इकट्ठा करना, तो उसी की एक विधि होती है साक्षात्कार। इंटरव्यू जा करके आप पूछें उन व्यक्तियों से कि भाई हुआ क्या था। जैसे मान लेते हैं कोई घटना हुई, कहीं जंगल में आग लगी और कैसे लगी, या जंगल में नहीं किसी के घर में आग लगी, तो आप पूछेंगे वहाँ पर जा करके कि भाई क्यों आग लगी, कैसे लगी, पूरी जानकारी उससे लें किसी व्यक्ति से जिसके घर में आग लगी है, तो वो इंटरव्यू कहलाएगा। ठीक है। गुडे और हार्ट कहते हैं कि मौलिक रूप से साक्षात्कार सामाजिक अंतरक्रिया की क्या है, एक प्रक्रिया है। सामाजिक अंतरक्रिया की एक प्रक्रिया होती है साक्षात्कार या इंटरव्यू। बेसिकली इंटरव्यू में कुछ है नहीं, इंटरव्यू यही होता है आपका, आपसे पूछेगा आप आसानी से लिख दीजिएगा। एक आध एक आध विद्वानों की परिभाषा को आप ध्यान रख सकते हैं, इसमें परीक्षा में ये प्रश्न हमेशा आता रहा है। <coughs> ये देखिए पांचवा क्वेश्चन आप सभी लोग देखिए। पांचवा प्रश्न है साक्षात्कारता मतलब कि साक्षात्कारकर्ता के प्रकार बताएं या साक्षात्कार या साक्षरता के प्रकार बताएं। साक्षात्कारता, साक्षरता को दो मुख्य भागों में तथा अनेक उप विभागों में या उपभागों में विभाजित कर सकते हैं साक्षात्कार को। पहली बात तो एक होता है संरचित साक्षात्कार और दूसरा होता है असंरचित साक्षात्कार। जो असंरचित साक्षात्कार होता है वो भी चार प्रकार का होता है। एक होता है केंद्रित साक्षात्कार, एक होता है उपचार संबंधी साक्षात्कार, एक होता है अनि, अनि, मतलब कि अनिर्देशित मतलब अनिर्देशित साक्षात्कार, एक होता है पुनरावृत्ति साक्षात्कार। इस तरीके से चार साक्षात्कार ये असंरचित साक्षात्कार के प्रकार हैं। इसके अलावा जो तीसरा साक्षात्कार है, ये पहला था, ये दूसरा था, ये तीसरा है व्यक्तिगत साक्षात्कार, पर्सनल पर्टिकुलर आप व्यक्ति आमने सामने बैठ करके बातचीत करते हैं। चौथा होता है सामूहिक साक्षात्कार, पैनल बैठता है पूरा का पूरा। पांचवा होता है आकस्मिक साक्षात्कार किसी मुद्दे को लेकर के। छठा होता है पूर्व व्यवस्थित साक्षात्कार, पहले से निर्धारित है, जैसे इंटरव्यू वगैरह जो होता है परीक्षाओं को लेकर के वो। तो ये होता है साक्षात्कार के कई प्रकार। छठा क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न है समानवीकरण क्या आशय है समानवीकरण का। समानवीकरण का मतलब क्या होता है? समानवीकरण में क्या होता है, सामाजिक शोधकर्ता जो होता है, जिस जो शोध करने वाला व्यक्ति है, वो यह ज्ञात करने का प्रयास करता है कि प्रतिदर्श पर प्राप्त परिणाम की सीमा तक उस संपूर्ण जनसंख्या पर लागू होते हैं जिस संपूर्ण जनसंख्या से प्रतिदर्श का चयन किया गया था।
अर्थात वह यह जानने का प्रयास करता है अनुसंधानकर्ता कि उसके अध्ययन से प्राप्त जो परिणाम है, जो उसने शोध किया है, जो उसने खोजबीन करी है अनुसंधानकर्ता ने, क्या उस समूह, जिस समूह के लिए उसने खोज करी है उस विशेष समूह तक ही सीमित, मतलब कि उस विशेष तक ही सही है या अध्ययन परिणाम संपूर्ण समाज या जनसंख्या के लिए भी सही है। ये होता है एक प्रकार से आपका क्या बोलते हैं उसको, समानवीकरण। कुल मिलाकर के अगर मैं बताऊं प्रतिदर्श, और इसका मतलब होता है सीधा सीधा, जैसे मान लेते हैं कि एक बाल्टी दूध का आपको सैंपलिंग करना है, एक बाल्टी दूध डेयरी उद्योग पर जब आप ले जाते हैं तो उनमें से एक सैंपल थोड़ा सा डेयरी वाला निकालता है और उस दूध को चेक करता है, और उस दूध को चेक करने के बाद में संपूर्ण पूरे के पूरे दूध का एक प्रकार से क्वालिटी वो बता देता है कि भाई हाँ इतना फैट लगा है, इतना रेट लगेगा इसका, यानी इतने में ये दूध, इस गाय का दूध इतने में लगेगा, इस भैंस का दूध इतने में लगेगा, चूँकि इसका फैट इतना है तो इसका रेट ऐसे लगेगा, ठीक है। तो उसने पूरी बाल्टी का एक प्रकार से मूल्यांकन कर दिया एक डिब्बी दूध से, एक छोटी सी डिब्बी, ठीक है, दस ग्राम दूध से बीस लीटर दूध की क्वालिटी को बता दिया। तो वो एक प्रकार से समानवीकरण के द्वारा ही संभव है। ऐसे इसमें क्या होता है कि एक प्रकार से जो परिणाम एक प्रकार से सोचा था वो परिणाम वास्तव में मिला कि नहीं मिला हमारे शोध से, क्या वह परिणाम हमारे उसी डिब्बी के दूध के लिए ही है या पूरे के पूरे बाल्टी के लिए है, ठीक है। तो पता चलता है कि हाँ पूरी बाल्टी के लिए क्या उसके लिए, इसी का चयन करना या इसी का जानकारी या इसी का एक प्रकार से खोजबीन करना ही समानवीकरण कहलाता है, ठीक है। बहुस्तर प्रतिदर्श क्या होता है, ये सब सम, मतलब कि सामाजिक अनुसंधान में प्रयोग करते हैं। बहुस्तर प्रतिदर्श, इसमें क्या होता है, निदर्शन के चुनाव की प्रक्रिया कई स्तरों से होकर के गुजरती है, इसलिए इसको बहुस्तरीय प्रतिदर्श भी कहा जाता है। इसमें कई स्तर होते हैं, एक स्तर के द्वारा नहीं, कई स्तर पर कई स्टेप टू स्टेप चीज़ें होती रहती हैं। इस निदर्शन का प्रयोग बहुत बड़े अध्ययन क्षेत्र से निदर्शन चुनने के लिए किया जाता है। जब किसी बहुत बड़े क्षेत्र का अध्ययन किया जाता है तो उसमें से छोटा सा कुछ पार्ट लेकर के और उस पर चर्चा, मतलब उसको एक प्रकार से उस पर डिस्कस किया जाता है, उस पर विश्लेषण किया जाता है। यह दैव प्रतिदर्श और संस्तारित प्रतिदर्श का सम्मिलित रूप होता है। इसमें पहले स्तर पर संपूर्ण क्षेत्र को कुछ सजातीय क्षेत्रों में बांट लिया जाता है, फिर दूसरे स्तर पर प्रत्येक क्षेत्र में कुछ गांव या शहर को चुना जाता है, फिर तीसरे स्तर पर प्रत्येक गांव या शहर से कुछ परिवारों को दैव प्रतिदर्श प्रणाली से चुना जाता है, फिर चौथे स्तर पर प्रत्येक परिवार से एक सदस्य का चयन किया जाता है। इस तरीके से दैव प्रतिदर्श प्रणाली से किया जाता है इसको, ठीक है। यानी कि बहुस्तर प्रतिदर्श मतलब कि चार पांच स्तर में क्या होता है, किसी समाज किसी चीज़ का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं बहुस्तर प्रतिदर्श, ठीक है। आठवां क्वेश्चन आप देखेंगे, आठवां क्वेश्चन आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। प्रश्न है भैया लेखन शैली क्या है, लेखन शैली किसे कहते हैं? लेखन शैली को अंग्रेजी में बोलते हैं स्टाइल ऑफ राइटिंग, ठीक है।
<coughs> सॉरी, तबीयत थोड़ी सी हमारी ख़राब रहती है इस समय, इसीलिए। तो भाषा, यदि किसी उत्कृष्ट वैज्ञानिक जांच के प्रकरण और परिणाम दूसरों को प्रभावी ढंग से संचारित नहीं होते हैं, दूसरे ढंग से संचारित नहीं होते हैं तो वह निरर्थक है। क्रॉमबेल महोदय ने उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में, दुग्दैल उन्नीस सौ छिहत्तर और तुराबियन उन्नीस सौ छिहत्तर में अनेक शैली मैनुअल प्रदान करते हैं ये लोग। उनमें से किसी एक को अपना करके अनुसंधान जो करता होता है, संपूर्ण प्रतिवेदन जो होता है उसमें उसी का अनुकरण कर सकता है। वैज्ञानिक प्रतिवेदन में परिकल्पनाओं का स्पष्ट प्राकथन, प्रक्रिया का भावुक वर्णन न होकर के संगत व वस्तुनिष्ठ प्रस्तुति की आवश्यकता होती है। अनुसंधान प्रतिवेदन प्रायः ज्ञानी व्यक्तियों के द्वारा पढ़ा जाता है, जो सदा तर्क प्रक्रिया में दोष खोजते रहते हैं। यह भी संभव है कि पाठक प्रयोग या अभिकलन दोहरा कर परिणामों को जांच सके या जांच जांचना चाहे। इस स्थिति में निपटने के लिए अनुसंधान प्रतिवेदन इतनी सावधानी से प्रस्तुत किया जाना चाहिए कि वह अन्य पाठकों की क्रांतिक विद्वता के परीक्षण में खरा उतरे। अनुसंधान प्रतिवेदन का प्रस्तुतिकरण रचनात्मक होना चाहिए, तर्कसंगत और संक्षिप्त होना चाहिए, जिसमें यथासंभव सरल सामान्य शब्दों का और सामान्य वाक्यों का प्रयोग होना चाहिए। उसकी भाषा नियमनिष्ठ होनी चाहिए और स्पष्टवादी होनी चाहिए, उसमें किसी प्रकार का कोई लाग लपेट वाली भाषा का प्रयोग नहीं करना चाहिए। अशिष्ट कहावत या अविनीत शब्दावली का प्रयोग नहीं करना चाहिए, यानी कहावत, मुहावरा, लोकोक्ति और लक्षणा व्यंजना शब्दशक्ति का प्रयोग नहीं, अभिधा शब्दशक्ति का प्रयोग करना चाहिए। जो चीज़ें हैं उसका अर्थ वही निकले, ऐसा प्रयोग करें। जैसे मैं, आप, मेरा, हमारा और हमें का प्रयोग नहीं होना चाहिए इसमें। उदाहरण के लिए यह कहने के स्थान पर मैंने सामान्य विज्ञान का उपलब्धि परीक्षण विद्यार्थियों के दोनों वर्गों पर संचालित किया, निष्क्रिय वाक्य। विद्या, इसमें क्या कहना है आपको? विद्यार्थियों के दोनों वर्गों पर सामान्य विज्ञान पर उपलब्धि परीक्षण संचालित किया गया का प्रयोग वर्णनात्मक होगा, ज़्यादा बेटर होगा। अनुसंधानकर्ता या जांचकर्ता जैसे शब्दों के प्रयोग कर व्यक्तिवाचक सर्वनाम के प्रयोग से बचना चाहिए। तो इस तरीके से मैं, मुझे इस तरीके की चीज़ों के बारे में आपको यहाँ पर बचना चाहिए। तो ये लेखन शैली होती किसी भी एक प्रकार से प्रतिवेदन या किसी भी रिपोर्ट लिखने की, ठीक है। <coughs> नौवां नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न आप देखेंगे, प्रश्न है प्राथमिक डेटा संग्रह विधियाँ क्या हैं। जैसा कि सर्वविदित है, सभी को पता है कि प्राथमिक डेटा एकत्र करना महंगा और समय लेने वाला होता है। सबसे पहली बार जब डाटा आप इकट्ठा करते हैं तो एक प्रकार से ये एक जटिल प्रक्रिया होती है। डे-, डेटा एकत्र करने की मुख्य तकनीकें अवलोकन के द्वारा, अवलोकन एक विधि होती है। आप जाएं जहां पर घटना हुई है वहां पर देखें और देख सुन करके आप जो है डाटा इकट्ठा करें, जानकारी नोट करें।
दूसरी बात, आप साक्षात्कार वहाँ के लोगों से पूछें और बातचीत करके आप जानकारी निकालें। प्रश्नावली, आप उस व्यक्ति के पास जाएं और एक प्रश्नों की चिट्ठा पकड़ा दें उसको कि उसका उत्तर दो, और उत्तरदाता खुद ही उसमें लिख देगा। और कार्यक्रम किया जाता है, मतलब प्रश्न और तमाम प्रकार के कार्यक्रम करके वहाँ के बारे में जानकारी ली जा सकती है, या उस विशेष एरिया का सर्वेक्षण कर लें, सर्वे कर लें। तो इस तरीके से प्राथमिक डेटा संग्रह की ये तमाम विधियाँ होती हैं, अवलोकन, साक्षात्कार, प्रश्नावली, कार्यक्रम और सर्वेक्षण करके आप उस एरिया के बारे में या उस घटना के बारे में विस्तार से जानकारी ग्रहण कर सकते हैं। दसवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, डेटा संग्रह उपकरण क्या है? शब्द डेटा संग्रहण उपकरण यानी डेटा को इकट्ठा करने में जो एक प्रकार से उपकरण हम प्रयोग करते हैं वही होता है डेटा संग्रह उपकरण। <coughs> डेटा एकत्र करने के लिए उपयोग किए जाने वाले उपकरण या उपकरणों को संदर्भित करता है डेटा संग्रह उपकरण, जैसे कि पेपर प्रश्नावली या कंप्यूटर सहायता साक्षात्कार के लिए एक प्रणाली होती है। डेटा इकट्ठा करने के लिए उपयोगकर्ता या उपयोग किए जाने वाले जो उपकरण होते हैं उनमें केस स्टडीज़ हो गए, इसके अलावा चेकलिस्ट है, साक्षात्कार, कभी-कभी अवलोकन, सर्वेक्षण और प्रश्नावली शामिल होते हैं। तो ये सब एक प्रकार से इसके उपकरण हैं जिसके माध्यम से हम लोग डेटा को इकट्ठा करते हैं। ये साक्षात्कार, अवलोकन, सर्वेक्षण, प्रश्नावली, checklist, studies, case study. Case study जब किसी व्यक्ति के बारे में, पर्टिकुलर किसी वस्तु के बारे में जानकारी आप ग्रहण करते हैं वो। ग्यारहवां क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न है मात्रात्मक और गुणात्मक तरीकों के बीच क्या अंतर होता है? देखिए, गुणात्मक अनुसंधान शब्दों और अर्थों पर केंद्रित होता है, जबकि जो मात्रात्मक अनुसंधान होता है ये आंकड़ों पर, डाटा पर और आंकड़ों से संबंधित होता है। ठीक है, आंकड़ों और आंकड़ों से, डेटा से रिलेटेड होता है। मात्रात्मक तरीकों का उपयोग करके हम चरों को व्यवस्थित रूप से माप सकते हैं और परिकल्पनाओं का परीक्षण कर सकते हैं तथा गुणात्मक पद्धतियों का उपयोग करके विचारों और अनुभवों में गहराई से उतर सकते हैं। तो इस तरीके से मात्रात्मक और गुणात्मक तरीकों के बीच में ये अंतर आप लिख सकते हैं। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन आ चुका है। बारहवां नंबर प्रश्न आप देखने का प्रयास करेंगे, बढ़िया क्वेश्चन है परीक्षा की दृष्टि से आपके। <coughs> प्रश्न है, मात्रात्मक डेटा संग्रह विधियां क्या हैं? मात्रात्मक जानकारी प्राप्त करने के कई तरीके होते हैं। मात्रात्मक मतलब जो क्वालिटी, मतलब कि एक प्रकार से क्वांटिटी जिसमें आपको जाननी होती है किसी भी घटना या किसी भी चीज़ के बारे में। ठीक है, सम-, संभाव्यता, नमूनाकरण, साक्षात्कार, प्रश्नावली अवलोकन, प्रश्नावली विधि, अवलोकन विधि, दस्तावेज समीक्षा सबसे विशिष्ट और अक्सर उपयोग किए जाते हैं। इन सभी का प्रयोग करके मात्रात्मक डेटा संग्रह हम करते हैं। ठीक है, जब क्वान-, क्वांटिटी पता करनी होती है किसी भी मुद्दे की, किसी भी चीज़ की, तो हम, अ, दस्तावेज समीक्षा कर लेते हैं, अवलोकन कर लेते हैं, प्रश्नावली, साक्षात्कार, संभाव्यता नमूनाकरण कर लेते हैं। ठीक है, और चाहे जानकारी ऑफलाइन हो या ऑनलाइन हो, हमको एकत्र करनी होती है इसमें। ठीक है, तो ये होती है मात्रात्मक डेटा संग्रह। मिश्रित विधि अनुसंधान क्या है?
तेरह नंबर प्रश्न, मिश्रित विधि अनुसंधान क्या है? उपयोगकर्ता अनुसंधान जिसमें गुणात्मक और मात्रात्मक दोनों तकनीकें शामिल होती हैं, मिश्रित पद्धति अनुसंधान के रूप में जाना जाता है। गहन उपयोगकर्ता अंतर्दृष्टि के लिए मिश्रित पद्धति अनुसंधान व्यवहारिक उपयोगकर्ता डेटा को उपयोगी आंकड़ों के साथ जोड़ता है। ये मिश्रित अनुसंधान विधि होती है। क्लियर? आगे देखते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। चौथा नंबर, मतलब चौदह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। <coughs> प्रश्न बड़ा ही उपयोगी है, देखें। हम्म, प्रश्न अगला आ चुका है चौदह नंबर, डेटा एकत्र करने के क्या लाभ होते हैं बताएँ। तो डेटा एकत्र करने के कई लाभ मिलते हैं जिनमें शामिल हैं ये सारे लाभ। पहला तो ये बात कि जब भी आप कोई डाटा या कोई एक प्रकार से तथ्य को इकट्ठा करते हैं, कोई डेटा इकट्ठा करते हैं, कोई भी जानकारी इकट्ठा करते हैं, सबसे पहली बात ज्ञान और अंतर्दृष्टि से आपकी भी बढ़ती है और दूसरों की भी बढ़ती है। दूसरी बात, साक्ष्य आधारित निर्णय आप लेने में सक्षम हो पाते हैं और दूसरे भी इससे प्रभावित होते हैं। तीसरी बात, समस्या की पहचान और सम-, समाधान समस्या की कर, अ, सकते हैं। अगर आप डेटा को एकत्र करते किसी विषय के बारे में, किसी मुद्दे के बारे में, किसी घटना के बारे में जब आप जानकारी ग्रहण करेंगे तब एक प्रकार से उस मुद्दे के बारे में उस समस्या की आप पहचान कर पाएंगे जिस समस्या पर आपने रिसर्च की है, और उस समस्या का समाधान क्या है तभी आप बता पाएंगे जब उस पर आपने रिसर्च किया होगा। इसके अलावा सत्यापन और मूल्यांकन, आप नियमों का सत्यापन कर पाएंगे, उस पर्टिकुलर चीज़ के बारे में आप एक नियम बना पाएंगे, या उसका मूल्यांकन कर पाएंगे कि भाई ये क्या है। इसके अलावा रुझानों और भविष्यवाणियों की पहचान कर पाएंगे। अगर कोई भविष्यवाणी की गई है क्या वो सही है कि गलत है, अगर आपने अच्छे तरीके से चीज़ों को किया है, अच्छे तरीके से आप लोगों ने डाटा का कलेक्शन किया है, इससे क्या होगा कि आप हर एक मुद्दे पर एक प्रकार से अपना तर्क दे पाएंगे। इसके अलावा अनुसंधान और विकास के लिए सहायता आप दे पाएंगे, नीति का विकास आप करेंगे। इसके अलावा गुणवत्ता में सुधार ला सकते हैं आप डाटा एक संग्रहण से। इसके अलावा और तमाम चीज़ें आप कर सकते हैं। इसके अलावा व्यक्तिक और लक्ष्यीकरण कर सकते हैं, ज्ञान साझा करना और सहयोग करना। तो आने वाले समय में अगर आप डाटा का कलेक्शन किए रहते हैं तो उस मुद्दे पर जिसमें आपने डाटा कलेक्शन किया है उस मुद्दे पर कोई व्यक्ति और शोध करता है बाद में, तो उसके लिए आसानी हो जाती है, ठीक है, और वो आसान तरीके से एक प्रकार से शोध कर पाता है और आपकी जानकारी जो आपने बताई है उसको आधार बना करके अपने तमाम प्रकार के पहलुओं पर जो है दृष्टि डालता है और अच्छे तरीके से उसका शोध संपन्न होता है। तो एक दूसरों के लिए शोध करने के लिए उपयोगी होता है जब कोई व्यक्ति डाटा संग्रह पहले से कर लेता है, ठीक है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, विश्वसनीयता और वैधता के बीच में क्या अंतर है। विश्वसनीयता मतलब होता है किसी मुद्दे पर आप विश्वास करें, वैधता का मतलब होता है कानूनी रूप से एक प्रकार से ये वैध है चीज़, ये ठीक है, ठीक है।
अंतर समझते हैं। विश्वसनीयता स्थिरता के बारे में होती है, जबकि वैधता सटीकता और उपयुक्तता के बारे में होती है। यानी वैधता ज़्यादा एक प्रकार से सटीक और ज़्यादा उपयुक्त होती है बजाय विश्वसनीयता के। विश्वसनीयता स्थिरता के बारे में होती है। विश्वसनीयता परिणामों की स्थिरता पर केंद्रित होती है, जबकि वैधता इस पर केंद्रित होती है कि क्या परिणाम वास्तव में वही माप रहे हैं जिसे वे मापने का इरादा रखते हैं। यानी पूरा एक प्रकार से जो वैधता होती है, यानी जो हमने सोचा था क्या वही शोध में आ रहा है, जो हमने खोज किया, क्या जो हमने सोचा था पहले वही खोज के दौरान वही परिणाम निकल रहा है कि नहीं निकल रहा है, वैधता इन सभी की जांच करता है। एकत्र किए गए डेटा और माप की गई विश्वसनीयता और सार्थकता सुनिश्चित करने के लिए अनुसंधान में विश्वसनीयता और वैधता दोनों ही महत्वपूर्ण विचार हैं और दोनों का अपना अपना विशिष्ट स्थान है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे देखेंगे सोलहवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है। सोलह नंबर प्रश्न है, महिलाओं के द्वारा राजनीति यानी पॉलिटिकल पॉलिटिक्स में और समाज में, सोसाइटी में सक्रिय भागीदारी के उपाय बताइए। देखिए, महिलाओं के द्वारा राजनीति और समाज में सक्रिय भागीदारी के कई उपाय हैं। देखिए, समाज में ऐसे उपाय करने चाहिए जिससे कि महिलाएं राजनीति में और समाज में अपनी इच्छा शक्ति के साथ सक्रिय भागीदारी बने, भागीदार बने और अपने एक प्रकार से जो टैलेंट है उसको दिखा पाएँ और अच्छे तरीके से अपने स्व को या अपने अस्तित्व को जान पाएँ, अपने अधिकारों को जान पाएँ, चाहे सामाजिक अधिकारों की बात हो, चाहे राजनीतिक, चाहे एक प्रकार से घरेलू अधिकारों की बात हो। तो जब महिलाएं पढ़ी लिखी होंगी, साक्षर होंगी, तभी वो अपने अधिकारों के बारे में जान पाएंगी, अपने अधिकारों को लेकर के एक प्रकार से वो जबान हुमास पाएंगी, जबान निकाल पाएंगी। लेकिन जब क्या होता है, महिलाओं को एक प्रकार से कभी-कभी क्या होता है कि वो दब जाती हैं। हालांकि एक प्रकार से ये अलग-अलग समाजों में अपने अपने हिसाब से होता है, फिर भी महिलाओं के द्वारा राजनीति और समाज में सक्रिय भागीदारी के कई उपाय हैं। पहला उपाय ये है कि महिलाओं को ग्रेजुएशन के लेवल तक अनिवार्य रूप से मुफ्त शिक्षा प्रदान की जाए। मतलब एकदम से ग्रेजुएशन तक कम से कम बीए तो करी हो, चाहे बीए या बीएससी या ग्रेजुएशन की कोई डिग्री एक प्रकार से मुक्त रूप से, मतलब खुले मन से जो लड़की कहे उसको पढ़ाना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, महिलाओं की पति, परिवार और समाज की तरफ से पूर्ण सहयोग एवं संपन्न मतलब सम्मान मिले। तो महिलाओं को जब पति के द्वारा और परिवार से और समाज से सभी तरफ से जब पूर्ण सहयोग मिलेगा और सम्मान मिलेगा तो महिलाएं कोई भी काम ऐसा नहीं जो ना कर पाएँ, वो सारे काम कर पाएंगी अगर उनको अपने पति का, अपने भाई का, अपने बाप का, अपने बहनों का, सभी का, अपने माता पिता का, परिवार का, सबका सहयोग मिलेगा तो काम करेंगी। <coughs> इसके अलावा ग्राम पंचायतों, नगर पालिका, विधानसभा और लोकसभा के चुनाव में भाग लेना अनिवार्य किया जाए कि भाई कोई ग्राम पंचायत का चुनाव तो ग्राम प्रधानी जो लड़े महिला भी लड़े, नगर पालिका के चुनाव में महिला भी प्रधान मतलब लड़े, एक प्रकार से विधानसभा के चुनाव में विधायकी लड़े, लोकसभा में सांसदी का चुनाव लड़े महिला। तो जब महिलाएं ये सब करेंगी तो ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। इसके अलावा आर्थिक स्तर में वृद्धि के लिए उचित रोजगार के अवसर देने के लिए प्रशिक्षण दिया जाए। तो जब एक प्रकार से जो महिलाएं होंगी वो भी उचित रोजगार के अवसर के लिए प्रशिक्षित होंगी, ट्रेनिंग उनको मिली रहेगी, तो वो एक प्रकार से अच्छे तरीके से चीज़ें कर पाएंगी और आर्थिक और राजनीतिक या पॉलिटिकल मामले में बढ़ चढ़ करके भाग लेंगी। राजनीति में महिलाओं को सम्मानजनक स्थान प्रदान किया जाना चाहिए और वास्तव में प्रदान भी किया गया। आप देखें इस समय उत्तर प्रदेश की राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल जी हैं और भारत की राज राष्ट्रपति जो है वो कौन है? उत्तर प्रदेश की राज्यपाल कौन है? श्री आनंदीबेन पटेल जी और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी। तो ये आप देखेंगे कि भाई ये एक सम्मानजनक स्थिति ही तो है। दुनिया का एक प्रकार, भारत का सब, सबसे पहला नागरिक होता है राष्ट्रपति ही, ठीक है, बिना उसके सिग्नेचर के कुछ नहीं हो सकता। सत्रह नंबर प्रश्न, एस बी आई स्त्री शक्ति पैकेज योजना की आवेदन प्रक्रिया स्पष्ट कीजिए। देश की वह सभी महिलाएं जो एस बी आई स्त्री शक्ति योजना 2024 के तहत आवेदन करना चाहती हैं, उनके द्वारा निम्नलिखित प्रक्रिया का पालन करके इस योजना का आप लाभ लाभ उठा सकती हैं या इस योजना के तहत आप आवेदन कर सकती हैं। ये एक योजना है जो कि एस बी आई के द्वारा एक प्रकार से स्त्री शक्ति पैकेज योजना लॉन्च की गई, जिसमें स्त्रियों को लेकर के एक प्रकार से कई सारी बातें बताई गई हैं। पहली बात कि सबसे पहले महिला अपने नज़दीकी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, जो एस बी आई बैंक होता है आपका, उसकी ब्रांच में जाना है आपको, ठीक है। पहले आप अपने बैंक में जाएं और बैंक में जाने के बाद में वो करना क्या है, वहाँ जा कर के आप उस जो बैंक के कर्मचारी हैं उनसे संपर्क करें, ठीक है। दूसरी बात, फिर उसके बाद में क्या करें, कर्मचारी के द्वारा उसे इस लोन से जुड़ी हुई सभी महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान की जाएगी। जो कर्मचारी होगा बताएगा कि भाई हाँ ये एक प्रकार से जो आ, है वो क्या है बेसिकली, क्या आ, एक प्रकार से जो स्त्री शक्ति पैकेज योजना है ये एस बी आई ने चलाई है, तो ये योजना बेसिकली है क्या है, पूरी जानकारी आपको दी जाएगी, ठीक है। और इसके अलावा इसके बाद इस योजना के तहत आवेदन करने हेतु आवेदन फॉर्म आपको दिया जाएगा कर्मचारी के द्वारा और आप उसको भरेंगी। आवेदन फॉर्म में पूछी गई सभी आवश्यक जानकारी का विवरण आपको दर्ज कर देना है। उसमें सभी जानकारी दर्ज करने के बाद में महिला को मांगे गए आवश्यक दस्तावेजों को आवेदन फॉर्म के साथ अटैच कर देना है, यानी इसे आधार कार्ड या फिर जो भी मांगा जाए, ठीक है, वो आपको वहाँ पर ऐड कर देना है। इसके अलावा इसके बाद में आपको करना क्या पड़ेगा, इसके बाद यह आवेदन फॉर्म बैंक कर्मचारी को जमा कर देना है। बैंक के अधिकारी के द्वारा महिला के आवेदन फॉर्म का सत्यापन किया जाएगा और सत्यापन के उपरांत क्या होगा, यदि लोन जो होता है, जो लोन के लिए आपने अप्लाई किया है, ठीक है, यदि लोन अप्रूव होता है तो 24 से 48 घंटे में महिला ने बैंक महिला ने बैंक के अकाउंट में लोन की राशि जमा कर दी जाएगी महिला के अकाउंट में, ठीक है। इस प्रक्रिया का पालन करके कोई भी महिला एसबीआई स्त्री शक्ति योजना के तहत आवेदन कर सकती है और उसके तहत लोन प्राप्त कर सकती है। किसी भी एक प्रकार से धंधा खोलने के लिए कोई भी एक प्रकार से उसको अगर रोजगार करना है तो उसके तहत एसबीआई स्त्री पैकेज योजना जो है इसके तहत आप पाएंगे, ठीक है। तो स्त्रियों के लिए बेसिकली ये किया गया है।
अट्ठारह नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, अनुसंधान समस्या को परिभाषित करें। देखिए टाउनसेंड के अनुसार अनुसंधान समस्या जो है वो ये है, समस्या बेसिकली एक ऐसा प्रश्नवाचक कथन है जिसमें समस्या के समाधान को प्रस्तावित किया जाता है। सामान्यतः समस्या का अस्तित्व तब तक ही रहता है जब तक कि प्रस्तावित प्रश्न के समाधान हेतु कोई हल उपलब्ध नहीं हो पाता, तब तक समस्या बनी रहती है। मैकलूहन महोदय या मैकगुहन महोदय कहते हैं कि एक समाधान योग्य समस्या वह होती है जिसमें प्रश्न किया गया होता है, जिसका व्यक्ति की सामान्य क्षमताओं के द्वारा उत्तर प्राप्त किया जाता है, तो इस तरीके से ये समस्या समाधान होता है, मतलब ये समस्या होती है। कालिंजर कहते हैं, मतलब कर्लिंगर, की समस्या एक ऐसा प्रश्नवाचक कथन या एक वाक्य होता है जिसमें यह पूछा जाता है कि दो या दो से अधिक चरों में किस प्रकार संबंध होता है, दो या दो से अधिक चरों में किस प्रकार संबंध होता है, ये एक प्रकार से अनुसंधान समस्या बताती है। तो उपयुक्त परिभाषाओं के आधार पर आप ये कह सकते हैं कि अनुसंधान या रिसर्च में समस्या उत्पन्न होती है। अनुसंधान में एक प्रकार से अनुसंधान समस्या को परिभाषित करते हुए एक प्रकार से कहा जा सकता है कि समस्या समाधान की योग्य, समस्या समाधान योग्य समस्या ऐसा प्रश्नवाचक कथन है जिसमें समस्या के समाधान को प्रस्तावित किया जाता है और इस कथन में यह पूछा जाता है कि दो या दो से अधिक चरों में किस प्रकार का संबंध होता है। कुल मिलाकर के जो है यही अनुसंधान समस्या होती है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे। एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर करते रहेगा ऐसे ही, ठीक है। इस तरीके से वीडियो को आप लाइक और शेयर करते रहेंगे, ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। चलें आगे देखते हैं चीज़ों को और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। प्रश्न है उन्नीस नंबर, अनुसंधान की परिभाषा दीजिए और अर्थ बताइए। पी एम कुक महोदय अनुसंधान के बारे में कहते हैं कि अनुसंधान एक ऐसा निरपेक्ष, व्यापक तथा बौद्धिक अन्वेषण या खोज होता है जिसमें एक दी गई समस्या से संबंधित या रिलेटेड जो तथ्य होते हैं, फैक्ट होते हैं तथा उनके अर्थ जो होते हैं और जो संबंध होते हैं उनका अध्ययन किया जाता है। क्या अनुसंधान एक ऐसा निरपेक्ष, व्यापक तथा बौद्धिक अन्वेषण होता है जिसमें एक दी गई समस्या से रिलेटेड तथ्यों तथा उनके अर्थों अथवा संबंधों का अध्ययन किया जाता है। यंग कहते हैं कि अनुसंधान एक ऐसी व्यवस्थित विधि होती है, अनुसंधान माने खोज, एक ऐसी व्यवस्थित या एक ऐसी सिस्टमेटिकल एक मेथड होता है अनुसंधान जिसके द्वारा नए तथ्यों की या नवीन फैक्ट या न्यू फैक्ट की खोज करी जाती है, प्राचीन तथ्यों की पुष्टि करी जाती है उन नवीन तथ्यों, उन नवीन खोज के द्वारा। अनुसंधान का अर्थ होता है बार बार खोजने से भी एक प्रकार, मतलब बार बार खोजना या नए नए आंकड़ों को प्राप्त करना, ठीक है, ये होता है। क्लियर, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं।
अगला क्वेश्चन आ चुका है, बीस नंबर प्रश्न है भैया, सर्वेक्षण शोध क्या है? सर्वेक्षण शोध के अंतर्गत यह निश्चित किया जाता है कि कौन सा चर किस अन्य चर से किस रूप में किस सीमा तक संबंधित है। इस प्रकार चरों की स्थिति तथा उसके संबंधों की स्थिति का सर्वेक्षण करना ही सर्वेक्षण शोध का मुख्य उद्देश्य होता है। ये होता है सर्वेक्षण शोध, ठीक है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन से शोध की उपयोगिता का यह महत्व होता है। शोध और अन्वेषण या खोज या ये सब एक ही बात होती है। पहली बात, शोध जो होता है मानव ज्ञान का भंडार को क्या करता है, बढ़ाता है, विकसित करता है। लगातार शोध होने से तमाम प्रकार की जानकारी नई नई आपको प्राप्त होती है। दूसरी बात, शोध का उपयोगिता या महत्व यह है कि शोध जो होता है वो व्यवहारिक समस्याओं के समाधान का प्रबल यंत्र होता है। तीसरी बात, शोध जो होता है प्रशासक का मार्गदर्शक होता है। जो भी प्रशासक होते हैं किसी मुद्दे को लेकर के, तो शोध के द्वारा ही तमाम प्रकार की चीज़ें उनके लिए जानकारी स्रोत बनती हैं। इसके अलावा शोध से मानव का अपार बौद्धिक विकास होता है। इसके अलावा शोध से अनेक पूर्वाग्रहों के निदान तथा निवारण में मदद मिलती है। पूर्वाग्रह का मतलब होता है जब पहले से आप किसी व्यक्ति के बारे में, किसी वस्तु के बारे में पहले से कोई धारणा बना लेते हैं कि फलाने व्यक्ति ऐसा होगा, फलाने वस्तु ऐसी होगी, तो वो एक प्रकार से वो धारणा जो आप बना लेते हैं पहले से किसी के बारे में, वो एक प्रकार से पूर्वाग्रह आपका खत्म होता है, उसका निवारण होता है किसके द्वारा, शोध के द्वारा। बाईस नंबर क्वेश्चन है, प्रतिदर्श से क्या आशय है, प्रतिदर्श किसे कहते हैं? प्रतिदर्श की अगर बात की जाए तो प्रतिदर्श जो होता है शिक्षा शास्त्र के क्षेत्र में जो अनुसंधान व अध्ययन कार्य किए जाते हैं उनमें आंकड़ों को मुख्यतः दो स्रोतों से संकलित या इकट्ठा किया जाता है। अध्ययन के द्वारा पहला, दूसरा अनुसंधान संबंधी आंकड़ों आंकड़े संपूर्ण जनसंख्या समष्टि से संकलित किए जाते हैं अथवा संपूर्ण जनसंख्या से प्रतिदर्श चुन करके उस पर अध्ययन करके आंकड़े एकत्र किए जाते हैं। प्रतिचयन अनुसंधान संबंधी आंकड़ों के एकत्रीकरण में दो स्रोतों से संबंधित दो अध्ययन पद्धतियाँ, पहली होती है संगणना पद्धति या प्राचलिक पद्धति, ठीक है, जिसको आप सेंसस मेथड बोलते हैं। दूसरा होता है प्रतिचयन विधि, जिसको आप सैम्पलिंग मेथड बोलते हैं। सैम्पलिंग मेथड बेसिकली एक प्रकार से ही प्रतिचयन प्रतिदर्श जो होता है ये दो प्रकार का, एक तो आप बड़े किसी एरिया के अध्ययन कर लें उसमें पूरे के पूरे बारे में बता दें, एक होता है छोटे से एरिया का अध्ययन कर लें और उसके आधार पर संपूर्ण एरिया के बारे में बता दें, ठीक है। जैसे मैंने दूध वाला उदाहरण दिया था तो वो दूध वाला उदाहरण प्रतिदर्श नमूने को लेकर के ही था, वही नमूनाकरण यानी सैम्पलिंग विधि। एक सैंपल के माध्यम थोड़ा सा जांच कर लें, उसके बाद में उसके आधार पर तमाम प्रकार की चीज़ों के बारे में विस्तार से बता दें। तेईस नंबर क्वेश्चन से अनुसंधान के प्रकार बताएं। अनुसंधान को मुख्यतः तीन भागों में अथवा उनके मिश्रित भागों में विभाजित किया जा सकता है। पहला है अनुसंधान होता है, पहला ऐतिहासिक अनुसंधान जिसमें ऐतिहासिक तथ्यों का खोज किया जाता है। दूसरा होता है विवरणात्मक अनुसंधान जिसमें उसका विवरण दिया जाता है। तीसरा प्रायोगिक यानी जिसका प्रैक्टिकल संभव है। एडवर्ड तथा कॉर्नबैक महोदय ने अनुसंधान को समस्याओं के स्वरूप के आधार पर चार भागों में बांटा हुआ है। पहला है सर्वेक्षण अनुसंधान, दूसरा है अनुपयुक्त अनुप्रयुक्त अनुसंधान, तीसरा है प्रविधि अनुसंधान और चौथा है सूक्ष्म अनुसंधान। तो ये अनुसंधान के प्रकार हैं, आप लिख लीजिएगा, अति लघुत्तरीय में प्रश्न ऐसा पूछे जाते रहते हैं। अगला क्वेश्चन है चौबीस नंबर, प्रश्न आ चुका है, शोध समस्या के स्रोत बताएं। देखिए, शोध समस्या के स्रोत इस प्रकार हैं। पहला है प्रालेखीय स्रोत। ये क्या होता है? सरकारी तथा गैर सरकारी संस्थाओं के प्रतिवेदन, यानी कि जो एक प्रकार से प्रतिवेदन होता है उसका स्थानीय अखबारों के विवरण जो होते हैं वही प्रलेखीय स्रोत होते हैं। दूसरा व्यक्तिगत स्रोत, यानी जो लोग अनुसंधान में लगे हैं उनसे पूछा जा सकता है कि यहाँ, यहाँ पर क्या हुआ था, कैसे हुआ था। या तो पहले उससे कोई पेपर वगैरह छपा हुआ तो वो पहले में आ जाएगा, फिर उसके बाद वहाँ के लोगों से पूछेंगे, वो व्यक्तिगत स्रोत होगा। तीसरा जानकारी हमको कहाँ से मिलती है? पुस्तकीय स्रोत से। कोई पुस्तक अगर उस मुद्दे पर, उस घटना पर पहले से लिखी गई है तो उस पुस्तक के बारे में पढ़ेंगे। अनेक प्रकार की पुस्तकें, जर्नल्स मतलब कि जर्नल्स और विश्व ज्ञान कोश जो होते हैं उसमें जानकारी दी होती शोध की, तो उसके बारे में। तीसरा, अनुसंधानकर्ता की जिज्ञासा होती कि उस मुद्दे को लेकर के, तो वो। इसके अलावा अधूरा ज्ञान कभी-कभी, ठीक है, कुछ मामले में होता है जो कि छोड़ दिया गया होता है अनुसंधान किसी के द्वारा। अनुसंधानकर्ता का स्वयं का अनुभव भी इसमें मदद करता है, ठीक है। इसके अलावा परस्पर विरोधी अनुसंधान परिणाम और ज्ञात तथ्य की व्याख्या, ये तमाम प्रकार की चीज़ें होती हैं जो कि एक प्रकार से, अ, मदद करती हैं बेसिकली, ठीक है, अनुसंधान की समस्या को हल करने में। 25 नंबर क्वेश्चन आ चुका है, महिलाओं के लिए मुद्रा योजना की व्याख्या कीजिए। महिलाओं के लिए मुद्रा योजना की अगर बात की तो सरकार के द्वारा प्रारंभ मुद्रा योजना उन महिलाओं को व्यक्तिगत स्तर पर मदद प्रदान करती है जो मोटे व्यवसाय जैसे कि कोई ब्यूटी पार्लर खोलना चाहती हैं या टेलरिंग इकाई या ट्यूशन सेंटर इत्यादि चलाना चाहती हैं महिलाएं। यह योजना बेसिकली महिला समूहों को मदद करती है। इन ऋण के लिए किसी प्रकार की जमानत राशि की आवश्यकता भी नहीं होती है और इसके तहत तीन योजनाओं का लाभ उठाया जा सकता है। पहली बात तो ये शिशु, यानी इस ऋण की राशि पचास हज़ार रुपये तक सीमित है और शुरुआती चरणों में व्यवसायियों के द्वारा इसका लाभ उठाया जा सकता है। दूसरी बात किशोरों के लिए, इसके तहत ऋण राशि जो है किशोर अगर लेता है तो पचास हज़ार से लेकर के पाँच लाख रुपए रखी गई है इसके बीच में। इसका लाभ वही लोग उठा सकते हैं जिनके उद्यम पूर्ण रूप से स्थापित हो चुके हैं। तीसरी बात वरुण, मतलब कि जो तरुण रोग हैं वो, तरुण मतलब जो थोड़ा सा युवा ज़्यादा हो गए हैं, मतलब अट्ठारह से ऊपर, इसकी ऋण राशि दस लाख रुपए है और उन व्यवसायों के द्वारा इसका लाभ उठाया जा सकता है जो अच्छी तरह से स्थापित हैं, लेकिन विस्तार के लिए उन्हें धन की आवश्यकता है। तो इसलिए एक प्रकार से ये तमाम आप लाभ उठा सकते हैं। महिला उद्यमियों को आर्थिक विकास का एक महत्वपूर्ण स्रोत माना गया है। वे स्वयं और दूसरों के लिए रोजगार का सृजन कर सकती हैं महिलाएं, और साथ ही प्रबंधन करती हैं, संगठन व्यवसाय से जुड़ी समस्याओं के लिए समाज को समाधान प्रदान करती हैं। फिर भी भारतीय उद्योग क्षेत्र में उन्हें बहुत अधिक प्रतिनिधित्व नहीं मिलता है महिलाओं को, और इस कारण से महिलाएं पीछे हो जाती हैं। लेकिन ज़रूरी है महिलाओं को आगे बढ़ना, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। सभी लोग देखिएगा, बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें हैं ये, ठीक है। एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि इसी प्रकार से मैं लगातार वीडियोज़ आपको देता रहूँ, ठीक है, और आसानी से आप चीज़ों को पढ़ते रहें। क्लियर? तो समझ में आ रही चीज़ें आपको, ठीक है।
चलिए एक बार वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिएगा, ऐसे ही वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिएगा। ओके चले भाई, अगला क्वेश्चन 26 नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। असंगठित क्षेत्र में महिला जीविका के मुद्दे बताइए। तो असंगठित क्षेत्र में महिलाएं और शहरी गरीबी, जीविका के मुद्दे, कामगारों की दशाओं और परिस्थिति के बारे में बदलती रहती हैं। शहरी नीतियों का असर असंगठित है। शहरी आकस्मिक अनौपचारिक कामगार शहरों में बढ़ते हुए रोजगार के अवसरों को प्राप्त करने में पीछे रह गए हैं, क्योंकि उनके पास पर्याप्त शिक्षा और कौशल नहीं होते हैं। स्वरोजगार वाले कार्यकर्ताओं की क्रेडिट बाजार और स्थल सुलभ नहीं होते और कई प्रदत्त लागतें वहन करनी पड़ती हैं। ठीक है, ये एक प्रकार से असंगठित क्षेत्र में महिला की जीविका के बारे में चीज़ें हैं। पंद्रह से सोलह वर्षों के शहरी कामगारों की अगर बात करें तो उनके ग्रुपों में वेतन भोगियों के मुकाबले गरीबी की दर जो है वो स्वरोजगार करने वालों के उच्चतर है, लेकिन दिहाड़ी कामगारों से काफ़ी नीची है। सीलबंदी के शहरी अभियान ने बड़ी संख्या में गरीब परिवारों की आर्थिक दशा को प्रभावित किया है। कामगारों की सामाजिक सुरक्षा और कार्य करने की दशाएं महत्वपूर्ण पहलू हैं और असंगठित क्षेत्र में उद्यमों संबंधी राष्ट्रीय रिपोर्ट में इन मुद्दों का समाधान करने का सुझाव भी दिया गया है, जो कि स्वागत योग्य कदम है। कौशल सुरक्षा एक रूप है या कामगारों की तैनाती की योग्यता को सुधारता है। शहरी क्षेत्रों के लिए कौशल प्रशिक्षण की व्यवस्था करना लाभदायक होगा, जिससे कि शहरी कामगारों के नौकरी के अवसरों में संवर्धन किया जा सके। ठीक है, ये चीज़ें हैं। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। तो बेसिकली जो genderdevelopment में genderdevelopment है, इसका सीधा सीधा मतलब होता है महिला विकास से। महिलाओं का विकास हो, महिलाएं आगे बढ़े, महिलाओं को एक प्रकार से आगे बढ़ाने के लिए तमाम प्रकार के सरकार ने योजनाएं चालू करी हैं। हम्म, समझ रहे हैं चीज़ों को। चले सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखो भैया, भैया बहनी सब देखो। अनौपचारिक क्षेत्र में महिलाओं पर वैश्विक मंदी का असर बताइए। यानी अनौपचारिक, अनौपचारिक क्षेत्र मतलब वो क्षेत्र जहाँ पर एक प्रकार जो कोनो ज़्यादा सरकारी क्षेत्र ना होए, ठीक है, या कोई सिस्टमेटिकल क्षेत्र ना हो, कोई एक व्यवस्थित प्रक्रिया के तहत ना हो। अनौपचारिक क्षेत्र महिलाओं पर, अनौपचारिक क्षेत्र में महिलाओं पर वैश्विक मंदी का असर क्या होता है? अनौपचारिक क्षेत्र में महिलाओं पर वैश्विक मंदी का असर, पहली बात देखिए यहाँ पर, वैश्विक वित्तीय संकट ने वैश्विक आर्थिक मंदी को रोजगार और कार्यकर्ताओं पर विश्व भर में महत्वपूर्ण असर डालते हुए और ज़्यादा बढ़ाया है। यह एक आम मिथ्या धारणा है कि अनौपचारिक अर्थव्यवस्था औपचारिक कामगार के लिए तोशक यानी कुशन का काम करती है, जिसका कि काम छूट जाता है, या इनके अनुबंधों का अनौपचारिकरण करती हैं। बहुत कुछ औपचारिक फर्मों की अनौपचारिक फर्में भी कम होने, यानी कि जो उद्योग होता है, तो जो औपचारिक उद्योग है उसकी अनौपचारिक जो एक प्रकार से उद्योग है उसमें भाग कम होने या कीमतों के गिरने और मुद्दा मुद्रा विनिमय दरों में आर्थिक संकट से संबंधित उठापटक होने की वजह से क्या होता है, इस कारण से प्रभावित होती रहती हैं। और उनके औपचारिक प्रतिरूपों के मुकाबले अनौपचारिक फर्मों और अनौपचारिक मजदूर कामगारों के पास सहायता के लिए कोई कुशन नहीं होता, इसलिए उनके पास काम करने के अलावा कोई विकल्प नहीं होता। जो ही औपचारिक कामगार कामगार या भूतपूर्व अनियोजक व्यक्ति अनौपचारिक अर्थव्यवस्था में घुस जाते हैं, जो कुशल परिणाम यह निकला निकला है कि ज़्यादा फर्में या ज़्यादा कंपनियां, ज़्यादा उद्योग या व्यक्ति थोड़ा सा लाभ पाने के लिए प्रतिस्पर्धा में आ जाते हैं। डब्ल्यू आई ई जी ओ अपने सदस्यों और हिस्सेदारों के साथ विश्व भर में ग्लोबलीय आर्थिक संकट के कार्यशील गरीबों पर क्या कर रहा है, गरीबों पर पड़ने वाले प्रभाव का पता लगाने का प्रयास कर रहे हैं। खासतौर पर महिलाओं और अनौपचारिक अर्थव्यवस्था पर जो चीज़ें हो रही हैं उसके बारे में रिसर्च हो रही है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। प्रश्न, स्वरोजगार महिला के विषय में विचार कीजिए। महिला स्वरोजगार हो, मतलब खुद वो रोजगार डेवलप करे। तो स्वरोजगार महिलाओं के बारे में राष्ट्रीय आयोग जो श्रीमती जो है इला आर भट्ट की अध्यक्षता में सन उन्नीस सौ सतासी में गठित किया गया था, अपने विचारार्थ विषयों में असंगठित क्षेत्र में महिला कामगार को शामिल किया गया है। इस रिपोर्ट ने असंगठित क्षेत्र की विशेषता इस रूप में की है, ऐसा क्षेत्र है जिसमें महिलाएं मजदूरी कमाने वालों के रूप में, पीस रेट मतलब कि पीस रेट कामगारों के रूप में, आकस्मिक श्रमिकों के रूप में, प्रदत्त और अप्रदत्त परिवार श्रमिक के रूप में श्रम साध्य कार्य करती रहती हैं। इन महिलाओं की आर्थिक और सामाजिक दशा घटिया है। रिपोर्ट में यह भी महसूस किया गया है कि असंगठित क्षेत्र की विशेषता यह है कि इसमें ज़्यादातर आकस्मिक श्रमिक हैं, अत्यधिक कम मजदूरी पर सविराम यानी लगातार काम करते बिना विश्राम के, या अपनी मर्जी से अलाभकारी मजदूरी कमाते, मतलब कि एक प्रकार से वो जितना काम करते उतना पैसा नहीं मिलता। इसमें क्या होता है कि काम की सुरक्षा और सामाजिक सुरक्षा लाभों की पूर्णता कमी है, शोषण के क्षेत्र बहुत हैं, जिसका परिणाम है लंबे समय तक असंतोषजनक कार्य दशाएँ और स्वास्थ्य संबंधी व्यावसायिक जोखिम भी एक प्रकार से इसमें बना रहता है। तो कई चीज़ें हैं। उनतीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे। उनतीस नंबर प्रश्न है, असंगठित क्षेत्र को किस प्रकार परिभाषित किया गया है? न्यायमूर्ति गजेंद्र गडकर की अध्यक्षता के अधीन प्रथम राष्ट्रीय श्रम आयोग द्वारा असंगठित क्षेत्र को कुछ इस तरीके से परिभाषित किया गया है। इसके द्वारा कहा गया कि कार्यबल का वह भाग कार्यबल का वह भाग है जिसमें जिसे आम उद्देश्य को अनुसरण करने के प्रतिबंधों जैसे कि रोजगार का आकस्मिक स्वरूप, दूसरा अज्ञानता और निरक्षरता, तीसरा नियोजित प्रति व्यक्ति निम्न पूंजी निवेश के साथ स्थापना का लघु आकार, स्थापनाओं का बिखरा स्वरूप और अकेले या संयुक्त रूप से प्रचालन करने वाले नियोजक की बढ़िया ताकत के कारण संगठित नहीं नहीं किया गया है। आयोग ने असंगठित श्रम की निदर्शी वर्गों की निम्नलिखित सूची बनाई है और सूची किस इस तरीके से है। उसमें कई सारी चीज़ें बताई गई हैं, जैसे कि निर्माण कामगारों सहित अनुबंध श्रमिक पहली, दूसरी आकस्मिक श्रमिक, तीसरे लघु उद्योग में नियोजित श्रमिक, तीसरे हैंडलूम या पावरलूम जो कामकार यानी कि जो एक प्रकार से हथकरघा वगैरह का काम करते हैं घरेलू, अगला है बीड़ी और सिगार वगैरह में जो काम करते हैं, दुकानों और वाणिज्यिक स्थापनाओं के कर्मचारी वगैरह, सफाई और कूड़े कचरे में काम करने वाले व्यक्ति, चरम कारखाने में कामगार, आदिवासी श्रमिक और अन्य असंरक्षित जो श्रमिक हैं वो सब इसमें शामिल किए गए हैं। ये आयोग ने असंगठित श्रम जो होता है जिसका कोई संगठन नहीं है, ये ऐसे संगठन है एक प्रकार से जो जो कामगार हैं ये वाले, ठीक है, ये एक प्रकार से बिना संगठन के काम करने वाले लोग, ठीक है। देखिए एसबीआई स्त्री शक्ति योजना 2024 के बारे में आपको मैंने शुरुआत में बता दिया था कि भाई इसका योजना का उद्देश्य मतलब क्या होता है, इसका एक प्रकार से कैसे यूज़ आप कर सकते हैं, ठीक है। और इसके बारे में और कुछ बातें भी आपको जाननी बाकी भी हैं, ठीक है। जैसे कि S B I S B I Shakti Yojana जो 2024 के बारे मतलब जो 2024 में जो आई, इसके बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो ये है क्या वास्तव में। बेसिकली अगर आप देखेंगे इसके बारे में स्त्री शक्ति योजना, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ मिल करके केंद्र सरकार के द्वारा एसबीआई स्त्री शक्ति योजना का आरंभ किया गया। इस योजना के माध्यम से देश की महिलाओं को आत्मनिर्भर और सशक्त बनाने के लिए आर्थिक सहयोग प्रदान किया जाएगा। इस योजना का लाभ देश की उन सभी महिलाओं को प्रदान किया जाएगा जो अपना खुद का रोजगार स्थापित करना चाहती हैं, यानी ऐसी महिलाएं जो कि ब्यूटी पार्लर खोलना चाहती हैं या खुद का कोई रोजगार स्थापित करना चाहती हैं, उनके लिए बेसिकली ये एक प्रकार से योजना लाई गई है। भारत सरकार और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा ये योजना मार्केट में आई है, जिससे महिलाओं की एक प्रकार से जो दशा और स्थिति होगी उसमें सुधार किया जाएगा, ठीक है, महिलाओं के रोजगार के लिए। तो लेकिन आर्थिक स्थिति कमज़ोर होने की वजह से वह अपना कारोबार महिलाएं नहीं कर पाती हैं, नहीं कर पाती हैं, करने में असमर्थ हो जाती हैं। देश की पात्र जो महिलाएं हैं, यानी कि इस योजना की पात्र महिलाएं जो हैं, इस योजना से रिलेटेड जो महिलाएं हैं या इस योजना को प्राप्त करने योग्य जो महिलाएं हैं, वो इस योजना के माध्यम से करीब 25 लाख रुपए तक ऋण प्रदान मतलब पा सकती हैं। 25 लाख रुपए इस माध्यम से आप ऋण पा सकती हैं।
इसके माध्यम से महिलाओं को बहुत ही कम ब्याज पर, मतलब ब्याज दर पर ऋण प्राप्त होगा और एसबीआई देगा। एसबीआई स्त्री शक्ति योजना का लाभ प्राप्त करने की इच्छुक महिलाओं के कारोबार में कम से कम 50% या उससे अधिक की साझेदारी होनी आवश्यक होती है, तभी उन्हें इस योजना का लाभ प्राप्त हो पाएगा, उससे पहले नहीं प्राप्त होगा। ठीक है, इकतीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। स्त्री शक्ति पैकेज के लिए आवश्यक दस्तावेज क्या हैं? तो स्त्री शक्ति पैकेज स्कीम के लिए जो आवश्यक दस्तावेज होते हैं, जैसे कि अगर आपको ये फॉर्म भरना है जा कर के बैंक में, तो आप एसबीआई बैंक में जाएंगे, आपको इसके बारे में जानकारी कर्मचारी बता देंगे। सबसे पहली बात, आपको एक प्रकार से आपका आधार कार्ड होना चाहिए। एक जो भारत सरकार का जो आधार कार्ड होता है वो आपके पास होना चाहिए, मतलब आधार कार्ड आपके नाम का होता है। आधार कार्ड में जो डॉक्यूमेंट आधार कार्ड है जिसमें जन्मतिथि वगैरह एकदम से आपकी बिल्कुल ठीक ठाक होनी चाहिए, आपके नाम और आपका गांव। दूसरी बात, आपका निवास प्रमाण पत्र। निवास प्रमाण पत्र मतलब होता है कि आप कहाँ पर रहते हैं उसके बारे में आपको दिखाता है। निवास प्रमाण पत्र जो बन जाता है बेसिकली बना दिया जाता है, ठीक है। निवास प्रमाण पत्र ज़रूरी है। इसके अलावा पहचान पत्र कोई आपका होना चाहिए, वोटर आईडी वगैरह। इसके अलावा आय प्रमाण पत्र होना चाहिए। आय मतलब कि एक साल में कितना आपका कमाते हैं, मतलब आप वो आय प्रमाण पत्र आपका होना चाहिए। इसके अलावा मोबाइल नंबर आपका लगेगा। इसके अलावा आपका पासपोर्ट साइज फ़ोटो यानी छोटी वाली जो फ़ोटो होती है वो फ़ोटो लगेगी, ठीक है। इसके अलावा बिजनेस प्लान, लाभ और हानि का विवरण प्रमाण के साथ आपको देना पड़ेगा कि जो आपका बिजनेस है उस बिजनेस में कितना लाभ होगा, कितना हानि होने की संभावना है, पूरा एक विवरण आपको देना पड़ेगा इसमें। इसके अलावा कंपनी का मालिकाना हक प्रमाण पत्र आपको देना पड़ेगा। जिस कंपनी को आपने खोला है उस कंपनी का मालिकाना हक आपके पास होना चाहिए, तब आपको ये मिलेगा। इसके अलावा एप्लीकेशन फॉर्म आपको भरना पड़ेगा, एप्लीकेशन फॉर्म एक होना चाहिए। इसके अलावा बैंक स्टेटमेंट, कंपनी के साथ में यदि पार्टनर है कोई, मतलब कि अगर कोई कंपनी के साथ में पार्टनर है कोई और आपके साथ कंपनी में भागी मतलब हिस्सादार बनना चाहता है तो आप उसका एक प्रकार से भी, तो उसके भी आवश्यक दस्तावेज आपके पास होने चाहिए। यानी जो अगर दो लोग मिलकर के साझे में कंपनी खोलना चाहते हैं या खोले हैं तो उसके बारे में दूसरे का भी एक प्रकार से आपको दस्तावेज़ देना पड़ेगा। और इसके अलावा पिछले दो वर्षों का लगभग आपके पास आईटीआर होना चाहिए। आईटीआर बहुत ज़रूरी होता है, तो ये पिछले दो वर्षों का आईटीआर आपके पास होना चाहिए, तो आप दिखाएंगे पूरा। तो इस तरीके से ये आपका होता है, ठीक है। ये एक दस्तावेज ज़रूरी होता है जो कि एक प्रकार से ये स्त्री जो पैकेज है इसको प्राप्त करने के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है बत्तीस नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है भैया प्रतिचयन के उद्देश्य बताइए। प्रतिचयन क्या होता है? प्रतिचयन का उद्देश्य, पहला उद्देश्य होता है समस्त समष्टि, समष्टि माने होता है संपूर्ण चीज़ें, तो समस्त समष्टि का अध्ययन ना करके केवल कुछ ही विशेष इकाइयों का अध्ययन करना एक प्रकार से इसी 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 को बोलते हैं प्रतिचयन। जैसे कि मैंने बताया था कि भाई एक बाल्टी दूध है बीस लीटर, अब उसको नापने की बजाय हम क्या कर लें, सैंपल उठा लें, उन्हीं से थोड़ा सा निकाल लें और उसी का अध्ययन करके हम पूरा क्षेत्र के बारे में बता दें, ठीक है। जैसे मान लेते हैं हम एक प्रकार से एक जनजाति के बारे में जाएँ अध्ययन करें और उसके बगल जनजाति में मतलब मान लेते हैं एक गाँव में कम से कम सौ घर हैं अब हम दो तीन घर का अध्ययन कर लें और सौ घर के बारे में बता दें कि भाई हाँ सौ उस गांव में ऐसे लोग रहते हैं। बिल्कुल ऐसे ही करते हैं लोग। ऐसे ही जो दूध वाला मैंने बताया था प्रतिचयन कि भाई एक सैंपल उठाया, उस सैंपल के बारे में आपने दस लीटर या बीस लीटर या सौ लीटर दूध के बारे में उसी थोड़े से दूध से पता लगा लिया, चूँकि वो एक प्रकार से सैंपलिंग तरीके से हो जाता है। तो समष्टि का, समस्त समष्टि का अध्ययन कर के करना करके केवल कुछ ही विशेष इकाइयों का अध्ययन करके और संपूर्ण के बारे में एक प्रकार से बता दिया जाता है कि भाई हाँ ये इतने का है। इसके अलावा शीघ्र निष्कर्ष ज्ञात करने की क्षमता प्रदान करना, यानी बहुत जल्दी एक प्रकार से निष्कर्ष प्राप्त कर मतलब कि प्राप्त करने के लिए भी प्रतिचयन का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा नमूने का, इसके अलावा निष्कर्षों में परिशुद्धता तथा यथार्थता के स्तरों को स्थापित करना, क्योंकि एक प्रकार से ये शुद्ध होता है, यथार्थ होता है। इसके अलावा कम खर्च पर आवश्यक सूचना प्रदान हो जाती है, इसमें कम खर्चे पर आप तमाम प्रकार की जानकारी इकट्ठा कर पाते हैं। इसके अलावा प्रतिचयन प्रसारण को कम करना, इसके अलावा कभी-कभी संगणना विधि के द्वारा प्राप्त आंकड़ों की सत्यता की जांच भी आप इसके माध्यम से कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ समस्याओं के निरंतर अध्ययन की आवश्यकता भी पड़ती है, जैसे कि सरकारी योजनाओं के प्रति जनता की प्रतिक्रियाओं को जानने के लिए, राजनीतिक दलों की लोकप्रियता की जांच करने के लिए, चुनाव में समय, चुनाव के समय में जनमत की दिशा और दिशा का अध्ययन की जनमत किस तरफ है, वोट किसको पड़ने वाला है, इसकी जांच करने के लिए एक प्रकार से आप प्रतिचयन नमूना, इसे मान लेते हैं आप किसी एरिया में गए और बीस लोगों से पूछा कि भाई क्या माहौल है, कौन जीत रहा है, मोदी जी जीत रहे हैं कि राहुल गांधी जीत रहे हैं। आप दस लोगों से पूछेंगे, दस लोगों में से अगर मान लेते हैं आठ लोगों ने कह दिया मोदी जी जीत रहे हैं, दो लोगों ने कह दिया कि हाँ राहुल गांधी जीत रहे हैं, तो पता लग गया कि भाई हाँ मोदी जी जीत रहे हैं। ठीक है, ये होता है एक प्रकार से। तो इससे भी, इसके अलावा बाज़ार में दैनिक वस्तुओं के मूल्यों में परिवर्तन आदि के अध्ययन के लिए अगर मान लेते कोई परिवर्तन होता है तो उसके बारे में पूछेंगे क्या परिवर्तन सही हुआ या गलत हुआ, तो इसका अध्ययन भी आप इसके माध्यम से कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। सभी लोगों से निवेदन है कि वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिएगा, क्योंकि इसी प्रकार से मैं वीडियोस लगातार देता रहता हूँ। ठीक है, चलिए, तो इस तरीके से आप लोग चीज़ों को पढ़ रहे हैं, जान पा रहे हैं। ठीक है, आजीविका से क्या तात्पर्य है, आजीविका के बारे में कुछ बताएं। आजीविका से क्या तात्पर्य है भाई? एक चीज़ मैं आपको यहीं पर और बता देना चाहता हूँ, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे दूसरे चैनल को, खास करके हमारा दूसरा चैनल है co curricular master, co curricular co curricular master नाम से एक यूट्यूब चैनल मैंने बनाया है। आप लोग शायद जानते होंगे, चूँकि को करिकुलर मास्टर चैनल पर आपके जो एक प्रकार से यूनिवर्सिटी है, जैसे कि कोई भी विश्वविद्यालय से आप पढ़ रहे हैं, जैसे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया में अगर आप पढ़ रहे हैं, या आप वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल में पढ़ रहे हैं, या किसी भी विश्वविद्यालय में पढ़ रहे हैं, तो या एक प्रकार से तो उसमें सभी के लिए एक प्रकार से जो होता है हर एक सेमेस्टर में, सिक्स सेमेस्टर में आप देखते हैं क्या पढ़ना है आपको को करिकुलर में कम्युनिकेशन स्किल, ठीक है, कम्युनिकेशन स्किल आपको और पर्सनालिटी डेवलपमेंट के बारे में पढ़ना होता है। तो इसके बारे में ही नहीं बल्कि आप देखेंगे फर्स्ट सेमेस्टर से लेकर के first semester, second semester, third semester, fifth semester, fourth semester और सिक्स सेमेस्टर सभी के जो को करिकुलर कोर्स होंगे वो सब आपको यहाँ पर मिल जाएंगे जो है यहाँ पर को करिकुलर मास्टर पर। इसके अलावा को करिकुलर मास्टर चैनल की अगर बात की जाए तो इस चैनल पर ना केवल एक प्रकार से केवल को करिकुलर की वीडियोज़ मिलती हैं, बल्कि यहाँ पर जैसे आ, आप मान लेते हैं अब आप बीए कंप्लीट कर लेंगे, अब बीए के बाद में आपको एमए करना है कि बीएड करना है या बीटीसी करनी है, इसके बारे में डिटेल में जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी, ठीक है। आपके करियर से संबंधित तमाम प्रकार के प्रश्नों के जवाब आपको वहाँ पर मिलते हैं। तो co-curricular master YouTube channel को आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो आने वाले समय में आपके भविष्य में एक प्रकार से आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे। और एक प्रकार से जुड़ने के साथ ही साथ आप एक प्रकार से जब हमारे साथ जुड़ेंगे तो उसमें क्या होगा कि उसमें तमाम प्रकार की जानकारी आपके करियर से संबंधित मिलती रहेगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप हमसे जुड़ सकते हैं। चलें प्रश्नों को समझते तैंतीस नंबर क्वेश्चन आ चुका है, आजीविका से क्या तात्पर्य है? आजीविका किसे कहते हैं? आजीविका, आजीविका का अर्थ होता है, आजीविका का तात्पर्य विशेष तौर पर भली भांति पैसा कमा करके स्वयं का भरण पोषण करना। आजीविका मतलब क्या होता है कि हम स्वयं खुद पैसा कमाएं और खुद ही एक प्रकार से अपना भरण पोषण कर लें, अपने पेट पालन कर लें, वही आजीविका होती है। आजीविका क्या होती है? आजीविका का तात्पर्य विशेष तौर पर भली भांति पैसा कमाकर, मतलब कि कोई if but ना हो, भली भांति पैसा कमा करके स्वयं का भरण पोषण करना है, यही आजीविका होती है। आजीविका तथा निर्वाह, आजीविका और निर्वाह की अगर बात की जाए, इसका दोनों का मतलब, मतलब आजीविका तथा निर्वाह का मतलब ना केवल पैसा कमाना होता है और जीवित रहना भी होता है, बल्कि जीवन यापन के लिए सही तौर तरीका होना भी है। यानी कि सही तौर पर एक प्रकार से जीना, एक व्यवस्थित तरीके से जीना, इसका मतलब भी होता है। तो चाहे आजीविका कहो चाहे आप निर्वाह कहो, निर्वाह या आजीविका जो होती है, जब अपने द्वारा आप पैसा कमाएं और अच्छे तरीके से अपने जीवन यापन करें, सही तौर पर सही तौर तरीके से जिए, तो वही होता है एक प्रकार से आजीविका, ठीक है। दीर्घकालिक आजीविका पद्धति, जिसको आप एस एल आर बोलते हैं, ठीक है, ये क्या है? दीर्घकालिक आजीविका पद्धति। देखिए दीर्घकालिक आजीव-, आजीविका पद्धति की अगर बात की जाए तो दीर्घकालिक आजीविका पद्धति जो होती है, दीर्घकालिक आजीविका पद्धति गरीब लोगों की आजीविका पद्धति को समझने का एक तरीका होता है। जो गरीब लोग हैं वो इस तरी-, किस तरीके से अपने जीवन यापन करते हैं, किस तरीके से इसे कुछ एक व्यक्ति होते हैं एक दिन में तीन सौ रुपया पाते हैं, उस तीन सौ रुपये में बचाते कुछ नहीं है, तीन सौ रुपये की खर्चा डेली का डेली हो जाता है, ठीक है। कुछ दवाई में कुछ तेल वगैरह खरीद लाते हैं, कुछ सब्जी वगैरह ले आते हैं, कुछ एक प्रकार से समोसा वमोसा खरीद लिया बाजार से या ठंडा वंडा खरीद लिया, तो इसी सब में निपट जाता है। तीन सौ रुपये मार्केट मतलब कि कमाए, लेबरई करा, ईटा गारा दिया, उसके बाद में आकर के घर पे वो सब बन गया।
तो कहीं ना कहीं पे आप देखेंगे तो जो दीर्घकालिक आजीविका होती है वो गरीब लोगों की आजीविका पद्धति को समझने का एक तरीका होता है। दूसरी बात, इस पद्धति का इस्तेमाल नहीं, दीर्घकालिक आजीविका पद्धति का इस्तेमाल विकास की नई गतिविधियों की योजना और मौजूदा गतिविधियों का आजीविका में योगदान कितना है उसका आकलन, उसका मूल्यांकन, उसका असेसमेंट करने के लिए किया जाता है। मतलब कि उसका मूल्यांकन करने के लिए कि आखिरकार जो एक प्रकार से नई गतिविधियों की योजना है और मौजूदा गतिविधि की जो आजीविका है, दोनों के बीच में क्या संबंध है, इन चीज़ों के बारे में या क्या योगदान रहा, इसके बारे में जानकारी ग्रहण करना है। यह पद्धति गरीब ग्रामीण लोगों को ध्यान में रखते हुए उन्हें उस प्रभामंडल या प्रभाव मंडल के केंद्र में रखती है जिससे ये लोग स्वयं व परिवार के लिए आजीविका के नए साधन बना सकते हैं। यह गरीब लोगों के द्वारा बताई गई मुख्य कठिनाइयों के सामना आ, के समान करने या सामना करने व अवसरों के आकलन में मदद करती है। जो एक प्रकार से दीर्घकालिक आजीविका पद्धति होती है, क्या करती है वो, ये एक प्रकार से जो है गरीब लोगों के द्वारा बताई गई जो मुख्य कठिनाइयाँ होती हैं उन कठिनाइयों के सामना करने व अवसरों के आकलन में मदद करती हैं। ठीक है, ये होती हैं दीर्घकालिक आजीविका पद्धति। आजीविका की रणनीतियाँ वो कुछ होती हैं, उन रणनीतियों के बारे में भी हम जान लेते हैं। ठीक है, आजीविका की बेसिकली क्या रणनीतियाँ होती हैं, ठीक है, इसके बारे में समझने का प्रयास करते हैं। क्लियर समझते हैं भाई। देखिए <coughs> आजीविका की रणनीतियाँ, जो स्ट्रेटजी होती है आजीविका की, वो क्या होती है। पहली रणनीति, ढांचे का यह घटक जांच करता है कि कैसे लोग अपनी संपत्ति का उपयोग करके आजीविका चलाते हैं, यानी उनके पास जो पैसा है उसका उपयोग करके किस तरीके से अपनी आजीविका या अपना जीवन निर्वाह करते हैं। दूसरी बात, विविध प्रकार, कई प्रकार की गतिविधियों में शहरी यानी जो फॉरेन मतलब जो शहरी होते हैं, यानी कि जो एक प्रकार से शहरी और ग्रामीण जो भौगोलिक चूँकि अंतर होता है, शहर में अलग सिचुएशन होती है और गांव में अलग सिचुएशन होती है, तो शहरी और ग्रामीण भौगोलिक स्थानों में रह रहे एक ही घर के सदस्यों की रणनीतियाँ अलग-अलग हो सकती हैं। बिल्कुल, चूँकि शहर में रहेगा वही व्यक्ति तो उसकी रणनीति अलग होगी खाने पीने की, और गांव में रहेगा तो उसकी रणनीति अलग होती है। क्योंकि गांव में जो साधन उपलब्ध होंगे उसी का प्रयोग कर पाएगा, शहरों में अलग अलग चीज़ें होती हैं। आजीविका के विकल्पों की उपलब्धता काफ़ी हद तक लोगों के पास मौजूदा संपत्तियों और साधनों पर डिपेंड करती है, निर्भर करती है। तो इस तरीके से एक प्रकार से ये चीज़ें हो गई आजीविका को लेकर के कुछ बातें मैंने आपको बताई। तो इस तरीके से आप लोगों ने बहुत सारे महत्वपूर्ण चीज़ों को समझ लिया, जान लिया। ये सब प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है, हालांकि इसमें समझाने का मौका कुछ मिला नहीं, तीव्र गति से मैंने चीज़ों को बताया। ठीक है, तो ये आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही बेहतर एक प्रकार से रहेगा। आप इस वीडियो को दो से तीन बार देख लीजिएगा। ठीक है, जो समझ में आए आप परीक्षा के अंतिम दिनों में अगर देख रहे हैं, मैं प्रयास करूंगा कि एक आध वीडियो हो सकता है तो और मैं प्रयास करूं दे दूं, या एक आध छोटा क्वेश्चन से दीर्घ उत्तरीय का दे दूं आपको लिए, ताकि आप आसानी से चीज़ों को जान पाएँ, समझ पाएँ। यहाँ पर जो चीज़ें बताई गई हैं उनके बारे में थोड़ा सा आप फोकस कर लीजिएगा, जान लीजिएगा। तो ये एक प्रकार से Mahasangram revision class या model paper के तौर पर आपने लिया। Research methodology and gender development आपको बीए के सिक्स सेमेस्टर में home science यानी गृह विज्ञान में पढ़ना पड़ता है। तो आप लोगों ने देखा, ये प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकते हैं, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, वीडियो को लाइक करें, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार से वीडियोज़ मैं लगातार देता रहता हूँ। ठीक है, चलें फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।